Back to my channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे class9 की poem number 9, that is a legend of northland. ये पोएम किसके बारे में है? एक लेजेंड के बारे में है जो कि बहुत ज़्यादा खाने से परेशान हो जाता है, मतलब भूख से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो एक लेडी के पास जाता है, बट लेडी अपनी ग्रीड के चक्कर में उसे खाना नहीं देती, जिसकी वजह से वो जो लेजेंड है वो उसे क्या दे देता है, श्राप दे देता है। और वो लेडी किसमें कन्वर्ट हो जाती है, एक वुड पेकर में कन्वर्ट हो जाती है। अब ये पोएम बहुत ज़्यादा ना, अ, मतलब ये जो स्टोरी है बहुत ज़्यादा पुरानी है, तो ये जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र करी गई है। तो अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं कि एक्चुअली इस सेंट को या इस पोएम को लेजेंड क्यों कहा गया है, क्यों ये नॉर्थलैंड का लेजेंड है, क्या इसमें फेमस है। सो, जो पोएम है वो किसके बारे में है, एक ऐसी जगह जो नॉर्थलैंड में है, ठीक है, जो कि काफ़ी ठंडी रहती है और नॉर्थ पोल पे है। कहाँ पे है? नॉर्थ पोल पे। अब आप जानते हो कि जैसे अर्थ है तो उसका नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक्सट्रीमली कोल्ड रहता है, तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है, ठीक है। स्नो कवर्ड एरिया रहता है और यहाँ पे रात को एक्सट्रीम ठंड होती है, ठीक है। रात को बहुत ज़्यादा ठंड होती है कि लोग शायद सो भी नहीं पाते, हो सकता है उन्हें दिक्कत महसूस होती हो। अब जब यहाँ पे बर्फ़ पड़ती है ना, देखो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, तो लोग क्या करते हैं, दे कैन नॉट ट्रैवल, वो ट्रैवल नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ रोड वगैरह तो अवेलेबल नहीं है, भाई ठंड में कहाँ रोड बनाएँगे। तो लोग कैसे ट्रैवल करते हैं, स्लेज। आपने देखा होगा हमारे सांता क्लॉस आते हैं, हम लोग सुनते हैं कि जो सांता आते हैं वो किस पे आते हैं, रेनडियर पे आते हैं। रेनडियर इज इन्हें बोलते हैं, ठीक है। तो वो किस पे आते हैं, स्लेज पे आते हैं, जो कि स्नो में आराम से मूव कर सकती है। और जो वहाँ पे लोग हैं ना, वो अपने बच्चों को किस में कवर करते हैं, इतनी मोटी सी फर पहनाते हैं जो कि बेसिकली एनिमल फर होती है, ताकि वो किससे प्रोटेक्ट रह सकें, ठंड से, कोल्ड से खुद को प्रोटेक्ट कर सकें। और यहाँ पे इस पोयम में ना उन बच्चों को किससे कंपेयर किया गया है, बियर कब्स से, पोलर बियर के या किसी के भी कब्स। आप देख सकते हो कितने क्यूट से लगते हैं ये बच्चे, अ, पोलर बियर की तरह। तो उन चीज़ों को कंपेयर किया गया है, ठीक है। So this poem is basically about a legend of Northland. किसकी बात करी गई है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है ये स्टोरी, और जैसे कि मैंने आपको बताया ये किसमें पास ऑन हुई, जनरेशन टू जनरेशन, मतलब पेरेंट्स अपने बच्चों को, फिर वो अपने बच्चों को, फिर वो अपने बच्चों को बताते रहते हैं। अब इसका ना कुछ एक सिग्निफिकेंट लेसन है जो हमें वो कुछ पढ़ाना चाहते हैं, हमें वो कुछ टीच करना चाहते हैं। सो, इस ले-, अ, जो ये स्टोरी है उसमें क्या है, जो पोएम है उसमें क्या है, एक बारी एक सेंट था, सेंट मतलब जैसे महाराज वगैरह होते हैं या पंडित कह सकते हो आप, वो होते हैं, जिसका नाम क्या था, पीटर। अब वो क्या था, ये माना जाता है कि जीसस क्राइस्ट ने उन्हें अर्थ पे भेजा था धर्म फैलाने के लिए, ठीक है। तो भगवान का धर्म या, अ, किसी भी चीज़ से धर्म से रिलेटेड बातें वो लोगों को बता, बताने के लिए भगवान ने उन्हें भेजा था। अब जब वो घूम रहे थे तो वो कहाँ पहुँचते हैं, कॉटेज में पहुँचते हैं, जहाँ पे वो क्या देखते हैं कि एक जो लेडी है ना वो क्या पका रही है, केक्स पका रही है।
अब ये इतने दिन से जो हमारे लेजेंड थे या जो हमारे सेंट थे, वो काफ़ी दिन से क्या कर रहे थे, फास्ट कर रहे थे। अब जब फास्ट करते हैं तो आप जानते हो कि भूख लगती है। तो जब उन्होंने केक वाली शॉप देखी तो अब वो सोचते हैं कि चलो मैं कुछ खा लेता हूँ क्योंकि मुझे थकान महसूस हो रही है। तो उन्होंने उस लेडी से बोला, भाई तेरे पास इतना सारा केक का स्टॉक है, तो मेरे को एक केक दे दे। अब जो विमेन है वो कहती है, अपने मन में सोचती है, क्योंकि विमेन क्या है, बहुत ज़्यादा ना ग्रीडी है, तो वो अपने मन में सोचती है यार मैं इतना बड़ा केक तो नहीं दे सकती इस सेंट को, इस मतलब उसके सेंस में इस भिखारी को मैं इतना बड़ा केक कैसे दे दूं अपनी दुकान से, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, चैरिटी में। चैरिटी इज जब हम किसी का भला करने जाते हैं, but just because I told you कि विमेन ग्रीडी थी, तो वो कहती है भाई मैं चैरिटी में तो इतना बड़ा केक बिल्कुल भी नहीं दूंगी। तो वो क्या करती है, वो एक छोटा सा केक बनाती है। अब केक बनाने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए होता है, हमें आटा चाहिए होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं dough, D O U G H. आटा गूंथती है वो, ठीक है, केक बनाने के लिए। और जैसे ही वो उसे बेक करने के लिए रखती है, बेक किस में किया जाता है, अवन में बेक किया जाता है, तो जैसे ही वो उसमें रखती है वो ये देखती है, अरे मैंने तो इतना छोटा सा पीस रखा था और वो इतना बड़ा सा केक हो गया। अब उसके मन में क्या है, ग्रीड है। वो कहती है कि भाई मैं तो इतना बड़ा केक नहीं दे सकती। फिर वो और बिल्कुल पतला सा केक, मतलब जितना उसने पहले आटा लिया था उसका भी बिल्कुल हाफ आटा वो लेती है और फिर उसे अवन में रखती है, फिर वो इतना बड़ा केक बन जाता है, ठीक है, बेक होने पे। अब वो और ग्रीडी हो जाती है, ठीक है, वो कहती है कि भाई मेरे को तो ना बहुत गुस्सा आ रहा है। अब यहाँ पे जो पोएट है, जो लेजेंड है वो अभी तक वेट कर रहा है, तो फिर वो और छोटा लेती है बिल्कुल। अब वो बेक करने जाती है, जिसकी वजह से अब क्या होता है, उसकी ग्रीड बहुत ज़्यादा है, केक इतना सा है, मतलब डो इतना सा है, और वो बेक करते ही क्या हो जाता है, लार्ज हो जाता है। अब इसके अंदर ग्रीड इतनी है, उसका मन नहीं करता कि वो कुछ दे, जिसकी वजह से जो लेजेंड है ना बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो इतनी देर से वेट कर रहा है, भाई अब केक देगी, अब केक देगी, बट लेडी है कि केक देने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। अब उसको हो जाता है गुस्सा। जो विमेन की ग्रीड है ना, ग्रीड को देख के वो क्या हो जाता है, बिल्कुल एंग्री हो जाता है। वो कहता है भाई अब बस मैं इसकी ये हरकत बर्दाश्त नहीं कर सकता। वे विमेन, वो विमेन को क्या देता है, गुस्से में आकर वो विमेन को क्या दे देता है, श्राप दे देता है। वो उसे क्या दे देता है, श्राप देता है, और ये कहता है कि तुम ऐसी ह्यूमन हो ही नहीं जिसको जिंदगी के कंफर्ट चाहिए। क्यों? क्योंकि भगवान ये मानते हैं कि आप अगर किसी का भला करोगे तो आपका भला होगा। तो जो ये भगवान का भेजा हुआ दूत है वो ये कहता है कि जब तू मेरा भला नहीं कर सकती तो भगवान तेरा भला क्यों करे, तो तुम्हारी लाइफ से मैं सारे कंफर्ट छीन लेता हूँ, मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम्हें फूड, शेल्टर और गर्माहट ना मिले। वो उसे कर्स, कर्स बोलते हैं वर्ड श्राप को इंग्लिश में, ठीक है। वो कहता है कि तुम एक वुड पैकर बनोगी। This is the most important thing. वो उसे क्या देता है कि तू एक वुड पैकर बनेगी। वुड पैकर ही क्यों बनने के लिए बोलता है? जस्ट बिकॉज जो वुड पैकर होता है ना, उसकी चोंच, खाने का जो मुंह होता है ना, वो बहुत छोटा होता है। और आपने देखा होगा कि वो ट्री पे बैठ के ना बार बार ही ट्री में ट्रंक में पोक करता रहता है, मतलब अपनी चोंच को मारता रहता है और वहां से लेता है वो ट्री से सारे आ, मतलब अपना नेस्ट वगैरह वहां से बनाता है। तो वो उसे कहता है कि तू एक वुड पैकर बनेगी और वो उसे श्राप दे देता है, ठीक है, ताकि तू खाने के लिए भी तरसे। अब इतने में जो लेडी है उसके घर में एक चिमनी लगी होती है। अब देखो जैसे भी जो सर्दियों में जो घर होते हैं ना, मतलब सर्दी वाले इन्वायरमेंट में घर, बेसिकली जो नॉर्थ पोल पे साउथ पोल्स पे जो घर होते हैं ना, उसमें चिमनी होती है, ठीक है। अब जो चिमनी होती है ना, उसमें कॉन्टिन्यूसली क्या जलती रहती है, आग जलती रहती है, फायर होती है। तो उसी वाली फायर के वहां से वो लेडी जाती है अंदर और चिमनी से निकल के सीधा बाहर आती है और बाहर आके वो क्या बन जाती है, एक वुड पैकर बन जाती है। अब जो वुड पैकर बनती है, जो क्लोथ्स विमेन ने पहने होते हैं वो चिमनी में एकदम जल जाते हैं, ठीक है। उसकी बॉडी जो है वो वुड पैकर जैसी हो जाती है और जो उसने कैप पहनी होती है एक रेड कलर की ना, उसने कैप पहनी होती है, तो वो वुड पैकर के एक तरीके से सर के ऊपर छोटे छोटे से धब्बे आ जाते हैं। अब तब से हमेशा जो बच्चा उस रास्ते से गुजरता है तो उसे एक पेड़ पे एक वुड पैकर बैठा हुआ दिखता है, ठीक है। और लोग ये कहते हैं कि वो जो वुड पैकर बैठा है ना, वो कोई और नहीं, वो क्या है, वही लेडी है जिसे श्राप मिला था। सो, इसलिए ये जो पोयम है ना, वो क्या है, generation to generation pass on हुई है लोगों को एक लेसन सिखाने के लिए कि हमें ग्रीडी नहीं होना चाहिए, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि हमसे कुछ मांग रहे हैं, ठीक है। हमें चैरिटी करनी चाहिए, चाहे हमें भगवान हमें भगवान के नाम पे ही नहीं बल्कि हमें हर तरीके से हम जिसकी मदद कर सकें हमें उसकी मदद करनी चाहिए। सो बेसिकली इस पोएम से जो पोएट है वो यही डिस्क्राइब करना चाहता है that we should not be greedy और हमें क्या करनी चाहिए, लोगों की हेल्प करनी चाहिए। आई होप आपको पोएम समझ में आ गई होगी। And as usual if you like this video please comment, like and share with your friends. Thank you.